नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 20 फरवरी 2021 शनिवार का दिन है और माघ मास शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है। नक्षत्र है रोहिणी और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के उनसठ मिनट से लेकर बारह बज के उनचास मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छह बजकर बीस मिनट पे और चंद्रमा वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। आज का जो अशुभ समय होगा वह दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि वाले जातकों, आज आपकी तीन इच्छाएं पूरी होती नजर आएंगी। कन्या राशि वाले जातकों, चंद्रमा आपके भाग्य भाव पे गोचर कर रहे हैं। भाग्य भाव पे चंद्रमा का गोचर आपकी सारी इच्छाओं को पूरी करते नजर आएंगे, क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा, किस्मत का साथ मिलेगा, जिसके कारण कन्या राशि के जातकों आज के दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। एक तो मन में खुशियां रहेंगी, मन में जो इच्छाएं थी उन इच्छाओं की पूर्ति करते नजर आएंगे। और जो पैतृक संपत्ति का मामला चल रहा था, काफ़ी समय से कुछ ऐसे चल रहे थे, वो समस्याएं अब आपकी सॉल्व होती नजर आएंगी। और कैरियर में चाहे आपके व्यवसाय में हो, इन दोनों जगह पर आज आपको शुभ समाचार मिलेंगे। और कोई भी पैतृक संपत्ति का वाद विवाद चल रहा था तो वह सॉल्व होता हुआ नजर आएगा या आपके पक्ष में आता हुआ नजर आएगा। कन्या राशि के जातकों, कन्या राशि वाले जातकों आज आभूषण की खरीदारी कर सकते हैं, चाहे जीवन साथी को लेकर हो या हो सकता है आपके घर में कुछ कार्यक्रम की वजह से, कुछ ज़रूरतों की वजह से, या आगे चलकर शादी विवाह हो, इसलिए आप पहले से ही व्यवस्था कर रहे हो तो पहले से ही आभूषणों की खरीदारी करते नजर आएंगे कन्या राशि के जातक। और अपनी वाणी से सभी को मोहित करेंगे, अपनी वाणी के द्वारा इंपॉर्टेंट काम पूरे करते नजर आएंगे, चाहे आप अपने बिजनेस व्यापार में हो या आप अपने करियर में जहां नौकरी करते हैं, क्योंकि वाणी के मिठास के कारण, अपनी बुद्धिमानी के क्षमता के कारण कन्या राशि के जातकों कोई महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट नई डील फाइनल हो सकती है। और आपके वाणी से लोग आकर्षित होंगे और आपके वाणी लोगों को बहुत प्रिय लगेगी। वहीं आपको मान सम्मान भी मिलेगा और समाज में भी मान सम्मान मिलेगा और सामाजिक स्तर पर काफ़ी ज़्यादा आप लोकप्रिय रहेंगे कन्या राशि के जातकों आज के दिन। आज जिस भी काम पे आप हाथ डालेंगे आपको सिर्फ कामयाबी मिलेगी। तो पहली आपकी इच्छाएं पूरी होती नजर आएंगी कैरियर में प्रमोशन को लेकर, प्रमोशन के योग बनते हुए नजर आ रहे हैं कन्या राशि के जातकों के लिए। और दूसरी इच्छाएं सैलरी में वृद्धि के रूप में भी मिल सकती है, क्योंकि प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि के योग बनेंगे। तो और यहाँ पर देखिए बदलाव की स्थिति दिख रही है आपके करियर जॉब में। और जो जातक कन्या राशि के जातक अभी तक नौकरी से वंचित थे, नौकरी की तलाश कर रहे थे या भरसक प्रयास कर रहे थे और मिल नहीं पा रही थी, चाहे वो विदेश में नौकरी की तलाश कर रहे हों या यहाँ कर रहे हों, उन्हें नौकरी की खुशखबरी जरूर मिलेगी। ये आपकी इच्छाएं पूरी होती नजर आएंगी।
किसी भी काम को लेकर आप जल्दबाजी से पूरा करना चाहते हैं तो थोड़ा सा धैर्य बनाकर चलें। किसी भी योजना पर काम कर सकते हैं आज। आज आपके नई योजनाओं पर, आप नई कार्य क्षेत्रों पर नई नई योजनाएं बनाएंगे और उन योजनाओं पर आप काम भी करते नजर आएंगे कन्या राशि के जातकों। आज आपके परिवार का सहयोग, सपोर्ट मिलेगा और जिस कार्य क्षेत्र में आपका काम रुक गया था वह परिवार के सहयोग से पूरा हो सकता है कन्या राशि के जातकों। और जो नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, उनके लिए भी समय काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन मेहनत अधिक करनी पड़ेगी। देखिए, मेहनत तो करनी पड़ेगी, बॉस के साथ तालमेल बहुत बेहतर बना के रखना होगा ताकि आने वाला समय आपके लिए बेटर रहे। हालांकि आपके स्टाफ के लोगों का जो सहकर्मी है आपके साथ काम करने वाले, उनके साथ आज तालमेल बेहतर बनाना होगा और हालांकि कुछ मामलों में आज आपकी सहायता भी करते हुए नजर आएंगे। आज आपके जो सीनियर हैं आपसे किसी बात को लेकर हल्के फुल्के नाराज़ हो सकते हैं। हो सकता है आप उनकी मन की चीज़ें ना करते हों इसलिए भी। और इन दिनों में देखिए, दिल लगाकर अगर काम करेंगे तो दोस्तों आज के दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। किसी भी वाद विवाद से आपको बचना भी चाहिए, क्योंकि देखिए, चाहे आपके घर में हो या पड़ोसी हो या पुराने मित्र हो, कहीं भी वाद विवाद आज के दिन कन्या राशि के जातकों को नहीं करना है। आप बात करें देखिए और ज़्यादा आपके घर परिवार में संतान के लिए, देखिए संतान का साथ मिलेगा। अगर संतान आपके बराबरी में है तो आपके कार्य क्षेत्र में सहयोग देंगे और आपके कहे अनुसार चलेंगे। और आज आपके कार्य में जो पहले रुकावटें आ रही थी वो रुकावटें अब नहीं आएंगी और प्रॉब्लम सॉल्व होंगी। अपने बिजनेस व्यापार में एक नया आयाम देंगे, एक नई गति देंगे। बिजनेस व्यापार में आज आपको लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा लाभ प्राप्त होगा। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। पैतृक संपत्ति या प्रॉपर्टी, जमीन जायदाद से संबंधित मामले में अच्छा खासा मुनाफा कन्या राशि के जातकों को कमा सकते हैं। रियल एस्टेट या कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो आज के दिन बहुत अच्छा रहेगा। छोटे भाई बहनों का सहयोग व प्यार मिलेगा। माता पिता का पूरा आशीर्वाद मिलेगा। कहीं भी कार्य करने जाएं तो सबसे पहले माता पिता का आशीर्वाद जरूर लेकर जाएं, क्योंकि माता पिता का मार्गदर्शन रहेगा तो आपके हर कार्य आपके बनते चले जाएंगे कन्या राशि के जातकों। तो आज के दिन बस आप ऊंचाइयों को तो छुएंगे, लेकिन अपने बुद्धिमत्ता के दम पर आगे बढ़ते भी चले जाएंगे। लव लाइफ की बात की जाए तो कन्या राशि के जातकों आज लव पार्टनर आपसे बहुत प्यार करेंगे, आपको सही राह दिखाएंगे, जिसकी वजह से आपके आने वाला समय ठीक रहने वाला है। यदि आपने अभी तक प्रपोज नहीं किया तो यह समय काफ़ी ठीक है प्रपोज करने के लिए अपने लव पार्टनर को। इस समय का फ़ायदा उठाइए दोस्तों, आज के दिन आपके पक्ष में रहने वाला है। अब आपके ऊपर देखिए निर्भर है कि आप इस समय का कितना फ़ायदा उठा पाते हैं या नहीं उठा पाते हैं। ओवरऑल कहा जाए तो काफ़ी अच्छा है आज के दिन और आप दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ रहेंगी, दाम्पत्य जीवन में मिठास रहेगी, दाम्पत्य जीवन में जो एक यानी कि अच्छी चीज़ें नहीं चल रही थी वो भी चलेंगी और कन्फ्यूजन दूर होगा आपस में और संतान की प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे, संतान की इच्छाएं पूरी होंगी। तीसरी जो इच्छाएं थी वो संतान को लेकर पूरी हो सकती है।
तो कन्या राशि के जातकों को काफ़ी अच्छा दिन है और यहाँ पर स्टूडेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। स्टूडेंट अगर मेहनत करते हैं, पूरी तरह से फोकस करते हैं तो काफ़ी अच्छा दिन रहने वाला है, क्योंकि आपके द्वारा किया गया मेहनत कभी भी आपको निरर्थक नहीं ले जाएगा, बल्कि आपके लक्ष्य में करीब ले जाएगा और आपको सफलता दिलाएगा। तो यहाँ पर स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, लेकिन मेहनत करना पड़ेगा। विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं या अच्छी संस्था में दाखिला लेना चाहते हैं तो कन्या राशि के जातकों ये समय आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। देखिए, सेहत को लेकर थोड़ी सी आपको नरमी देखने को मिल सकती है। सेहत संबंधी चीज़ों पे आपको सावधानी बरतनी है। कन्या राशि को जितना ज़्यादा आप अपने सेहत का ध्यान रखेंगे उतना ही आपको लाभदायक रहने वाला है, क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाही आपको भारी पड़ सकती है। घर परिवार में माहौल बहुत अच्छा रहने वाला है, घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा और साथ ही साथ सिंगल जातकों के विवाह तय हो सकते हैं। और यहाँ पर कुछ दूसरों लोगों की वजह से, हालांकि कहीं आपको कोई बदनाम करने की कोशिश करेगा, आपका नाम खराब करने की कोशिश करेगा, चाहे आपके करियर में हो या आपके बिजनेस व्यापार में या पड़ोसी हो या आपके घर में ही कोई व्यक्ति, तो आपको संभल के रहने की ज़रूरत है कन्या राशि के जातकों। आपस में टकराव या तनाव अच्छी बात नहीं है। आज आपको थोड़ा सा आराम भी करना है, अपने सेहत को आराम देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि काम का प्रेशर रहेगा। अपने पर्सनालिटी पर भी ध्यान देना होगा। और देखिए, बेवजह किसी से भी आप बिल्कुल ना उलझें और संभल के भी थोड़ा बहुत रहने की आवश्यकता होगी। हालांकि आज के दिन यहाँ पर बहुत अच्छा है कन्या राशि के जातकों, क्योंकि आज के दिन ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी एक दो मामले में आपको संभल के रहने की आवश्यकता रहेगी। कन्या राशि के जातकों आज आपका शुभ रंग रहेगा नीला, भाग्य साथ निभा रहा है आपका तकरीबन 79%। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।